अक्सर हम महंगे फ़ोन को सस्ते के चक्कर में सेकंड हैंड फ़ोन तो ख़रीद लेते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता कि फ़ोन चोरी का है या नहीं, और चोरी का होने पर जेल जाना पड़ता है। लेकिन इस पोर्टल पर जाकर हम पता लगा सकते हैं कि फ़ोन चोरी का है या नहीं। इसके लिए आपको गूगल ओपन करके सेंट्रल गवर्नमेंट की C E I R dot G O V dot in पर क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करोगे सेंट्रल गवर्नमेंट की साइट ओपन हो जाएगी। इस पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ लिखा है now your mobile K Y M, इस पर आपको जाना है। अगर आप चाहो तो इसकी के वाई एम ऐप डाउनलोड करके भी ये प्रोसेस कर सकते हो। हमें यहाँ वेब पोर्टल पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे ये हमसे अपना मोबाइल नंबर पूछेगा, हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देते हैं। मोबाइल डालने के बाद गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। हमारे मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी हमें यहाँ डाल देना है। वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है। वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करते ही ये हमसे अपने मोबाइल का ईएमआई नंबर पूछेगा। हमें उस मोबाइल का ईएमआई नंबर यहाँ पे डालना है। ईएमआई नंबर डाल के चेक पे क्लिक करना है। जैसे हम चेक पे क्लिक करते हैं तो उस मोबाइल की डिटेल यहाँ पे खुल जाती है। Status E M I E I is valid, यहाँ पे वैलिड लिखा हुआ है। अगर यहाँ पर अनवैलिड लिखा आता है या मोबाइल ब्लॉक्ड लिखा आता है तो इसका मतलब हम समझ सकते हैं कि वह मोबाइल चोरी का है, उसकी पुलिस रिपोर्ट है। इसका ब्रांड नाम नेम आ जाएगा, मोबाइल कौन सा मॉडल है वो लिखा जाएगा, मैन्युफैक्चर लिखा जाएगा, डिवाइस टाइप लिखा जाएगा। ये हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं। सबसे मेन है स्टेटस, जिस पे हमें चेक वैलिड लिखा हुआ होना ज़रूरी है। mobilephone चोरी हो जाता है और अगर आप उसकी यहाँ पे उस फ़ोन को ब्लॉक करना चाहते हो तो उसकी भी रिपोर्ट कर सकते हो। इसके लिए हमें C E I R service पे क्लिक करना है। फर्स्ट नंबर पर ब्लॉक स्टोलन और लॉस्ट मोबाइल लिखा हुआ है, इस पे हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाता है। इसमें हमें जो भी हमारा मोबाइल गुमा है या चोरी हुआ है उसकी पूरी डिटेल डालना है। सबसे पहले हमें अपना मोबाइल नंबर डालना है, उसके बाद ईएमआई नंबर डालना है, डिवाइस ब्रांड कौन सा ब्रांड था, डिवाइस मॉडल कौन सा था, उसके बाद जो आपका मोबाइल परचेज किया उसका बिल की कॉपी यहाँ पे हमें अपलोड करनी है। इसके नीचे हमें कहाँ पे हमारा मोबाइल गुमा है उसका लिखना है लॉस्ट पैलेस में, डेट किस डेट को हमारा मोबाइल चोरी हुआ है, स्टेट किस जगह पे किस राज्य में हुआ है वो राज्य डालना है, जिला डालना है, पुलिस स्टेशन जिसमें नियरेस्ट पुलिस स्टेशन जो भी वहाँ का है उसका नाम डालना है, पुलिस कंप्लेन नंबर। इसके लिए हमें पहले एफआईआर करनी होती है। खोया पाया डॉक्यूमेंट पे हम एफआईआर करते हैं, वो एफआईआर नंबर हमें यहाँ डालना होता है और एफआईआर की कॉपी स्कैन करके यहाँ पे हमें अपलोड करनी होती है। इसके बाद हमें अपना नंबर लिखना होता है, एड्रेस लिखना होता है। कभी अगर हमारा मोबाइल मिलता है तो हमें इसी एड्रेस पर वह मोबाइल पहुंचाया जाता है। आइडेंटिटी में हमें अपना आधार डाल देना है या पैन कार्ड कुछ भी डाल सकते हैं। फ़ोटो प्रूफ उसकी स्कैन कॉपी डालनी है, आइडेंटिटी नंबर डालना है, अगर आधार डालते हैं तो आधार नंबर डालने हैं, हमें अपनी मेल आईडी डालनी है, ये कैप्चर यहाँ से कैप्चर डालना है और लास्ट में मोबाइल नंबर डाल के गेट ओटीपी पे क्लिक करना है और क्लिक करके सबमिट कर देना है। आपको हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। Thank you.